हाई फ्रेंड्स मैं आप इदन सारी आप देखर इस्टार बोडिवर्स यह एक्सेस फोर है मारती एक्सेस फोर और इसका एक ऐसा प्रोलम है यह आप देख सकते हैं मीटर तो यह जितना भी रीडिंग बाता रहा है जिरो बीस चालीस साथ तो इसमें लाइट कंटीनुल लगक रहा है इसका बाहर ले लिया हूं फिर भी यह लाइट कंटीनुल लगके रह रहा है उसके लिए मैंने पुरा इसका वायरींग जो भी है सब चेकल यह रिले और देख सकते बहुत सारा मैंने खोला इसको तो इसका प्रोलम किदर मिला ने तो अभी मेरे पास दूसरी में डाउट आ रहा है आपको यह इसका वायर भी निकालके बाद आता हूं इसका लाइट चला जाएगा अभी मैंने इसका सॉकिट निकाल दिया हूं अब देख सकते इसका लाइट चला गया तो अभी कोई भी लाइट नहीं आ रहा है इसमें जो भी लाएट आ रहा था तो अभी लाइट नहीं है इसमें अभी दूसरा लागा के चेक करेंगा उसमें लाइट आ хотя क्या फिर से एक बड़ इसका सॉकिट लागे दिखाता हूं शैण अभी लाइट नहीं है जैसा सोकिट लगाएंगा मैं देख सकते हूँ यह लाइट नहीं अभी लाइट लगा रहा हूँ लाइट आ जा रहा है अभी सोकिट फिर से निकाला मैं दूसरा मिटर लगां और फिर मैं इस तरह से उसमें भी निकाल वायर करके देखूंगा इसका कपलर तो यह इसको चेक करेंगे हम इस然後 कपलर लगा दिया हूं अब देख सकते इधर बैठ गया है इसमें कोई भी लैट नहीं है तो ये मीटर का प्रोड़म में कि इसका मिटर रिप्लेस करना पड़ेगा और फिर से मैंने इसका फिर से निकाल करके आपको गाड़ी का जो मीटर है तो फिर से लगा के देखता हूं तो अब देख सकते हैं यहां पर सीनीचर किया हुआ यह हमारे पास के मीटर है दूसरे गाड़ी का और यह मीटर इस गाड़ी का है तो देख सकते हैं यह लैड तो नहीं है जैसा मैं कपलर लगाऊंगा इसका लैट आ जाएगा अब यह लैट आ गया कपलर निकाल दिया लैट चला गया अब लैट आ गया चला गया पादा है तो यह लाइट का लपण है तो वायरिंग वगयर कुछ भी इसका प्रोडम नहीं है मुझे इसमें बहुत खेलना पड़ा क्योंकि मुझे लगा कहीं वायर सोट हो गया क्या क्या क्योंकि लाइट यह कंटीनु लगकर रह रहा था तो सब से कर लिए वर प्रोल्म सॉल नहीं हुआ तो लास्ट में इसका मैं मीटर चेंज करके देखा दूसरे गाड़ी का तो इसक मीटर रिप्लेस करना पड़ेगा क्योंकि इसका बैटरी डाउन हो रहा है कंटीनु उसका मीटर रह रह रहा है तो तो फ्रेंट्स हमारे वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक कमेंट से रहा सब्क्राइब जरूर करें